नमस्कार दोस्तों, GkArjunsir के चैनल में आपका एक बार फिर स्वागत है। ugc NET exam 2023 history practice set 414 में, जिसकी परीक्षा 21 फरवरी से 10 मार्च तक निर्धारित की गई है। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। वीडियो प्रारंभ करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अभी तक आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन की घंटी को क्लिक करना ना भूलें, ताकि जब भी मैं अगला वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। हाँ, अगर आप लोग और भी प्रैक्टिस सेट यानी 413 तक देखना चाहते हैं तो उसका एक प्लेलिस्ट बना हुआ है जिसका नाम है यूजीसी नेट इतिहास, और उस प्लेलिस्ट का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूं। तो वहां पर जाकर आप पिछले 413 वीडियो के प्रैक्टिस सेट देख सकते हैं, प्लस प्रीवियस ईयर्स के भी पेपर आप लोग देख सकते हैं। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। पहला क्वेश्चन है इसमें, निम्नलिखित में से किस ग्रंथ में सबसे पहले मध्यकालीन भक्तों का विवरण एक जगह मिलता है? दिया है भक्तमाल, वैष्णव वैद्य भास्कर, 84 वैष्णव की वार्ता या 252 वैष्णव की वार्ता। तो किस ग्रंथ में सबसे पहले मध्यकालीन भक्तों का विवरण मिलता है, विवरण का एक जगह मिलता है, तो वह है ये भक्तमाल। इसका राइट आंसर हो जाएगा एक नंबर सही है, भक्तमाल। तो देखिए भक्तमाल ग्रंथ जो है सबसे पहले मध्यकालीन भक्तों का विवरण एक जगह मिलता है। और इस ग्रंथ की अगर रचयिता की बात करें तो इसके रचयिता थे नाभादास या नाभि जी। नाभि जी के नाम से भी जाना जाता था, या नाभादास ज़्यादातर हाईलाइट नाम है इनका। और यह रचना 1560 से 1670 ईस्वी के बीच माना गया है। और इसमें सबसे पहले जो है मध्यकालीन भक्तों का विवरण एक जगह मिलता है भक्तमाल, जो हिंदी का एक ऐतिहासिक ग्रंथ भी इसको कह सकते हैं, ग्रंथ है ये। क्वेश्चन नंबर 2 है, तमिल सिद्धों के संदर्भ में निम्न में से कौन सा कथन सही नहीं है? तो इसमें कौन सा कथन सही नहीं है ये पूछा जा रहा है। इसमें दिया है तिरुमूलर का दर्जा सभी तमिल सिद्धों में सबसे ऊंचा था, ये तो सही है, यहाँ पर नहीं वाला ध्यान देना है, नहीं। इसमें तमिल सिद्धांत सिद्धवाद में ब्राह्मण विरोधी अकर्म कांड विरोधी लक्षण मिलते थे, ये भी सही है। तीसरा दिया है तमिल सिद्धों ने शिव तथा तमिल देवता मुरुगन के महत्व पर जोर दिया, तो ये भी आपका सही है। चौथा है तमिल सिद्धों का मुख्य केंद्र टोंडीनाडु एवं पंडिनाडु था, यही आपका जो है गलत है, यानी आंसर आपका चौथा सही नहीं है।
क्वेश्चन नंबर तीन है, वर्ष 1914 तक भारतीय पैदल सेना के तीन चौथाई सिपाही निम्नलिखित में से किस क्षेत्र से आते थे? बंगाल, बिहार, अवध, मद्रास, बॉम्बे, बंगाल, या पंजाब, नेपाल और उत्तर पश्चिमी सीमांत प्रांत, या पंजाब, सिंध और राजपुताना। तो इसमें आपका जो राइट आंसर है वह है तीसरा, पंजाब से, नेपाल और उत्तर पश्चिमी सीमांत प्रांत से। 1914 को जो भारतीय पैदल सेना तीन चौथाई जो है पंजाब, नेपाल और उत्तर पश्चिमी सीमांत प्रांत क्षेत्र से आते थे। और उस समय जो प्रथम विश्व युद्ध हुआ था इसकी शुरुआत। क्वेश्चन नंबर चार है, राजद्रोह से संबंधित राजद्रोह से संबंधित कुख्यात धारा 124 ए को एक्ट छब्बीसवां द्वारा भारतीय दंड संहिता में कब समाविष्ट किया गया? छब्बीसवां नहीं सत्ताईसवां है, सॉरी ये सत्ताईसवां, इसको पढ़िएगा। तो सत्ताईसवां द्वारा भारतीय दंड संहिता में कब समाविष्ट किया गया, ये पूछा जा रहा है इसमें। 1860 ईस्वी में, 1861 ईस्वी में, या 1870 ईस्वी में, या अठारह ईस्वी में। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा तीसरा सही है, 1870 ईस्वी में समाविष्ट किया गया था ये। क्वेश्चन नंबर पांच है, 1850 ईस्वी में भारत में बड़े पैमाने के उद्योग के उदय की पूर्व संध्या पर निम्नलिखित में से कौन सा प्रमुख समुदाय पश्चिमी तट से निर्यात योग्य दो प्रमुख वस्तुओं कपास और अफीम का व्यापार करता था? दिया है यूरोपीय पूंजीवादी या बंगाली व्यापारी या पारसी या चेट्टियार। तो इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा तीसरा सही है, पारसी। पारसी तो पारसी समुदाय या इसे को कह सकते हैं ईरान का एक जो है व्यापारिक समुदाय था जो विभिन्न कालखंडों में भारत आकर यहाँ पर रुके भी थे या बस भी गए थे कह सकते हैं। क्वेश्चन नंबर छह है, निम्नलिखित में से कौन 23 मार्च 1940 को मुस्लिम लीग द्वारा स्वीकृत लाहौर प्रस्ताव से नहीं जुड़ा है था? दिया है खिजर हयात खान, सिकंदर हयात खान, फजलुल हक या खली कुलजमा। तो इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा खिजर हयात खां। खिजर हयात खां 23 मार्च उन्नीस सौ चालीस को मुस्लिम लीग द्वारा स्वीकृत लाहौर प्रस्ताव से ये जुड़े नहीं थे।
क्वेश्चन नंबर सात है, निम्नलिखित में से कौन से सुधारवादी मुस्लिम नेता ने एक आधुनिकतावादी उर्दू पत्रिका तहजीब अल अखलाक प्रकाशित की? दिया है जमालुद्दीन अल अफगानी, सैयद अहमद खां या मुहसिन अल मुल्क या मोहम्मद इस्माइल यूसुफ। तो तहजीब अल अखलाक प्रकाशित की थी, उर्दू पत्रिका है आधुनिकता में, तो ये थे सैयद अहमद खां। दूसरा सही इसमें सैयद अहमद खां। क्वेश्चन नंबर आठ पर आते हैं, निम्नलिखित में से किसने 15 जनवरी 1876 को कलकत्ता में Indian Association for the Cultivation of Science की स्थापना की? दिया है जेसी बोस, पीसी रे या सीवी रमन या महेंद्र लाल सरकार। इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा चौथा, महेंद्र लाल सरकार। क्वेश्चन नंबर नौ है, निम्नलिखित में से किसने बंगाल के विभाजन का उद्देश्य इन शब्दों में व्यक्त किया कि संयुक्त बंगाल एक शक्ति है, विभाजित बंगाल अलग अलग दिशाओं में जाएगा? दिया है लॉर्ड कर्जन, लॉर्ड मार्ले या अलेक्जेंडर मैकेंजी या एच एच रिजले। तो इसमें आपका राइट आंसर है एच एच रिजले। चौथा सही इसमें एच एच रिजले। तो एच एच रिजले ने जो है बंगाल के विभाजन का उद्देश्य इन शब्दों में व्यक्त किया था कि संयुक्त बंगाल एक शक्ति है और विभाजित बंगाल अलग दिशाओं में जाएगा। क्वेश्चन नंबर दस है, निम्नलिखित में से कौन आजाद हिंद फौज के सदस्यों के खिलाफ चल रहे मुकदमों के बचाव पक्ष का नेतृत्व कर रहा था? भूलाभाई देसाई, जवाहरलाल नेहरू, महात्मा गांधी या सरदार पटेल। तो इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा एक नंबर सही है, भूला भाई देसाई। भूला भाई देसाई। तो भूला भाई देसाई जो है आजाद हिंद फौज के सदस्यों के खिलाफ जो मुकदमा चल रहा था उसमें बचाव का नेतृत्व कर रहे थे। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, निम्नलिखित में से कौन सा एक आर्य समाज का आदर्श नहीं था? आर्य समाज का आदर्श नहीं था। शास्त्रीय वर्ग के प्राधिकार में विश्वास या ईश्वर के प्रतित्व मनुष्यों के भ्रातृत्व भाव में विश्वास या शुद्धि आंदोलन में या लिंगों के बीच समानता। तो इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा पहला वाला सही है, शास्त्रीय वर्ग के प्राधिकार में विश्वास। तो आर्य समाज का यह आदर्श नहीं था, शास्त्रीय वर्ग के प्राधिकार में विश्वास। क्वेश्चन नंबर बारह पर आते हैं, ऑल इंडिया वुमेन्स कॉन्फ्रेंस की स्थापना किस वर्ष हुई? ऑल इंडिया वुमेन्स कॉन्फ्रेंस की स्थापना किस वर्ष हुई? दिया 1927, 1929, 1931 या 1933। इसका राइट आंसर हो जाएगा 1927 ईस्वी में। तो ऑल इंडिया वुमेन्स कॉन्फ्रेंस की स्थापना अगर देखा जाए तो 1927 में हुआ था और ये कहाँ पर हुआ था? पुणे, पुणे महाराष्ट्र में। कहाँ पर हुआ था? पुणे महाराष्ट्र में हुआ था। और किसके द्वारा की गया था अगर पूछेगा तो मार्गरेट कंजिस इसका नाम है, मार्गरेट कंजिस, ये इसको नाम याद रखिएगा, मार्गरेट कंजिस। क्वेश्चन नंबर 13 है, फ्रांसीसियों ने अपने भारतीय क्षेत्रों को अंततः भारत को कब सौंपा? 1947 में, 1950 में, 1954 में या 1959 में? कब सौंपा था ये क्वेश्चन पूछा जा रहा है इसमें। तो इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा तीसरा सही है, 1954 ईस्वी में। कब सौंपा था? 1954 ईस्वी में। क्वेश्चन नंबर 14 है, निम्नलिखित में से किस राज्य के महाराजा ने अंत में विद्रोह का नाटकीय प्रदर्शन करने के बाद ही विलय पत्र पर हस्ताक्षर किए? हैदराबाद, भोपाल, जैसलमेर, जोधपुर। इसका राइट आंसर हो जाएगा इसमें चौथा, जोधपुर। <coughs> जोधपुर। क्वेश्चन नंबर 15 है और अंतिम क्वेश्चन है आज के लिए। वर्ष 1936 में निम्नलिखित में से किसने साम्राज्यवाद विरोधी जन मोर्चा कांग्रेस के अंतर्गत गठित किया? साम्राज्यवाद विरोधी जन मोर्चा कांग्रेस के अंतर्गत गठित किया। दिया है आरपी दत्त, बेन ब्रेडले या सुभाष चंद्र बोस या छठी कंटिनेंट कांग्रेस या फिलिप स्प्रेट। तो इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा तीसरा, छठी कमिंटर्न कांग्रेस, 1936 में हुआ था ये। तो ये थे क्वेश्चन आज के लिए। तो उम्मीद करता हूं कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो इसको लाइक कर अपने दोस्तों के यहाँ अधिक से अधिक शेयर करें। धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, वंदे मातरम।